नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Amrish Khari, आपका अपने YouTube channel doctor Khari पर स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे होम्योपैथी मेडिसिन Brahmi के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये दवाई कहाँ यूज़ की जाती है, यानी किन सिम्टम्स और किन डिजीज़ में पेशेंट को दी जाती है। जानने के लिए वीडियो पूरा देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। दोस्तों, Brahmi एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है, यानी पौधे से तैयार की गई एक दवाई है जो आयुर्वेदा में काफ़ी लंबे समय से यूज़ की जा रही है। Brahmi का साइंटिफिक नेम Bacopa Monnieri है। दोस्तों, यह दवाई ब्रेन पर बहुत अच्छा एक्ट करती है। दोस्तों, ये दवाई मेमोरी को बढ़ाने में मददगार रहती है। जिन लोगों को भूलने की बीमारी होती है, ख़ास तौर पर विद्यार्थियों में जिनको परीक्षा के समय भूलने की बीमारी हो जाती है, ऐसे केस में ये दवाई दी जाए तो पेशेंट को काफ़ी राहत मिलती है। ये दवाई अल्जाइमर डिजीज़ में भी इफ़ेक्टिव रहती है। अल्जाइमर डिजीज़ में किसी भी एज ग्रुप के लोगों में पेशेंट को भूलने की बीमारी हो जाती है, ख़ास तौर पर बूढ़े लोगों में। दोस्तों, ये दवाई ब्रेन सेल्स को मजबूत करने का काम करती है। ये दवाई ट्यूमर्स में भी दी जा सकती है। ख़ासतौर पर ब्रेन ट्यूमर होने पर पेशेंट को ये दवाई देने से काफ़ी आराम मिलता है। दोस्तों, ये दवाई देने से पेशेंट को अगर खून की कमी हो, जिनका HB level कम रहता है, तो उनका HB level यानी हीमोग्लोबिन लेवल बढ़ने लग जाता है। खून की कमी को ये दवाई पूरा करती है। इसके अलावा मसल्स में अगर क्रैम्प्स पड़ते हों यानी ऐंठन वाला दर्द होता हो तो ये दवाई देने से पेशेंट को काफ़ी राहत मिलती है। दोस्तों, बच्चों में मिर्गी के दौरे पड़ते हों या हुपिंग कफ हो तो ये दवाई देने से बच्चों में खांसी भी ठीक होती है और मिर्गी के दौरे भी ठीक होते हैं। दोस्तों, लंबी बीमारी के बाद अगर स्प्लीन बढ़ जाए तो ये दवाई देने से स्प्लीन नॉर्मल हो जाती है। इसके अलावा मानसिक तनाव होने पर भी ये दवाई पेशेंट को दी जा सकती है। मानसिक तनाव कम होता है ये दवाई देने से और पेशेंट का चिड़चिड़ापन भी दूर होता है। ये दवाई जॉइंट्स पेन में भी दी जाती है। पेन को कम करने का ये दवाई काम करती है। ये दवाई एंजाइटी के पेशेंट में भी दी जा सकती है। एंजाइटी को दूर करने का काम करती है। दोस्तों, इसके अलावा इसके और यूजेस की बात की जाए तो ब्लड सर्कुलेशन को नॉर्मल करने का काम करती है, इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करती है। Brahmi हमारे पूरे शरीर के लिए बहुत इफ़ेक्टिव रहती है। ख़ासतौर पर स्किन में भी ये दवाई दी जा सकती है अगर सूजन आती हो या फिर झुर्रियाँ पड़ती हो, यानी एंटीऑक्सीडेंट का ये दवाई काम करती है। बालों को मजबूत करने का भी ये दवाई काम करती है। तो सांस की बीमारियों में भी इस दवाई को दिया जा सकता है। जिन लोगों में ब्रोंकाइटिस हो या अस्थमा के पेशेंट में भी इस दवाई को हम दे सकते हैं।
इसके अलावा इस दवाई का एक्ट किडनी पर भी देखने को मिलता है। जिन लोगों को किडनी में स्टोन हो जाती है या वाटर रिटेंशन हो जाता है तो ये दवाई देने से काफ़ी राहत मिलती है। दोस्तों, इस दवाई को होम्योपैथी में क्यू यानी मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ किया जाता है। ये दवाई मदर टिंचर फॉर्म में पेशेंट को देने से इन सभी बीमारियों में काफ़ी राहत मिलती है। अगर आपको इनसे संबंधित कोई बीमारी है और आप इस दवाई का सेवन करना चाहते हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें या फिर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें और कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। Thank you.